दोस्तों, पूरे भारत देश में एक और मुहिम चलाई जा रही है फ्री में लैपटॉप बांटने की। जी हाँ दोस्तों, अगर आप भी भारत के निवासी हैं, अगर आपकी भी उम्र पंद्रह साल से ज़्यादा है, अगर आप भी पढ़ने में रुचि रखते हैं, अगर आप के भी नंबर अच्छे आते हैं तो ये वीडियो आपके लिए ही है, क्योंकि इस वीडियो के माध्यम से आप पूरी जानकारी प्राप्त कर सकते हैं कि आप किस प्रकार फ्री में लैपटॉप के लिए आवेदन कर सकते हैं, क्योंकि पूरे भारत देश में इसकी आवेदन शुरू की जा चुकी है। अगर आपको अभी तक इस योजना के बारे में पूरी जानकारी नहीं है तो इस वीडियो के अंत तक बने रहिएगा। दोस्तों, आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश राज्य में योगी आदित्यनाथ के द्वारा इस आवेदन को काफ़ी ज़्यादा स्पीड में चलाई जा रही है और यूपी में अभी तक दो लाख से ज़्यादा बच्चों को फ्री में लैपटॉप भी मुहैया कराया जा चुका है। दोस्तों, अगर आप भी इस मुहिम में हिस्सा लेना चाहते हैं, अगर आप भी चाहते हैं कि आप भी फ्री में लैपटॉप सरकार के द्वारा लें, अगर आपके राज्य में इस मुहिम को अभी तक चलाया नहीं गया है तो अपने राज्य का नाम कॉमेंट में मेंशन ज़रूर कर दीजिएगा ताकि आपको इसकी पूरी जानकारी दी जा सके कि आपके राज्य में कब से कब तक इस योजना को चलाया जाएगा और इसके आवेदन के लिए आपको क्या कुछ करना पड़ेगा। दोस्तों, अगर आप चाहे किसी भी राज्य में रहते हैं, सबसे पहले अगर आप टेंथ पास कर चुके हैं तो आपकी टेंथ की मार्कशीट इस आवेदन में जमा की जाएगी और साथ ही आप इसका ऑनलाइन भी आवेदन कर सकते हैं। आधार कार्ड के साथ साथ आप अपना बैंक अकाउंट नंबर और साथ ही आप अपने टेंथ क्लास की मार्क सर्टिफिकेट भी इस आवेदन में जमा करवा सकते हैं। साथ ही इसके अगर आपके परिवार की आर्थिक स्थिति ठीक नहीं है, अगर आपका नंबर टेंथ क्लास में सही आया है तो आने वाले वक्त में आपकी पूरी पढ़ाई का खर्चा भारत सरकार उठाएगी, इसकी पूरी ज़िम्मेदारी भारत सरकार लेगी। दोस्तों, इसी के साथ आपको एक बहुत ही कीमती और अच्छा सा लैपटॉप भी मुहैया कराया जाएगा, जिसकी पूरी जानकारी आपको आने वाली वीडियोस में दे दी जाएँगी। आपको जानकर ये हैरानी होगी कि कई सारे राज्यों में अब तक बहुत सारे बच्चों को फ्री में लैपटॉप दिया जा चुका है। अगर आपने अभी तक आवेदन नहीं किया है तो फटाफट से आवेदन कर लीजिए। साथ ही आपको जानकर ये हैरानी होगी कि अगर आप एक लड़की हैं, अगर आप चाहती हैं कि सिलाई, कढ़ाई या बुनाई करें, अगर आप भी चाहती हैं कि कोई बिजनेस शुरू करें, तो हर एक अठारह साल से ज़्यादा उम्र की लड़की को उसका खुद का बिजनेस या व्यवसाय चालू करने के लिए भारत सरकार उसकी काफ़ी ज़्यादा मदद करती है। इसकी पूरी जानकारी आपको आने वाले वीडियोस में दे दी जाएंगी। सुबह छः बजे आप पूरे दिन की डेली न्यूज़ अपडेट्स देखते हैं और साथ ही आपको पूरे दिन सरकारी योजनाओं से जुड़ी तरह तरह की अपडेट आप तक पहुंचाई जाती है। ऐसे में हमारे चैनल Masala News को तुरंत ही सब्सक्राइब कर लीजिएगा ताकि सरकारी योजनाओं की हर एक अपडेट आप सबसे पहले देख सकें। दोस्तों, उम्मीद करती हूँ कि आज का ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूजफुल साबित हुआ होगा। अगर आपके आसपास कोई ऐसा लड़का या लड़की रहते हैं जो कि गरीब हैं, जो आगे पढ़ना चाहते हैं, उन्हें सभी को ये वीडियो शेयर कीजिए ताकि वो भी लैपटॉप के लिए फ्री में आवेदन कर सकें और फ्री में लैपटॉप उनके लिए सरकार के द्वारा मुहैया भी कराया जाए। दोस्तों, आने वाले वक्त में और नई सारी योजनाएं सरकार के द्वारा शुरू की जाएंगी, क्योंकि आने वाले वक्त में चुनाव का माहौल है। ऐसे में घर घर खुशी पहुंचाना अब सरकार की पहली जिम्मेदारी बन चुकी है। दोस्तों, अगर आपको भी मेरी इन्फॉर्मेशन अच्छी लगी हो तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कर इसे अपने आस पड़ोस या अपने दोस्तों के साथ शेयर ज़रूर कर दीजिएगा। आपका कीमती समय देने के लिए हमें धन्यवाद।